गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन आज हम लोग हिंदी वन में कुछ अभ्यास करेंगे। आइए अभ्यास आरंभ करते हैं। पहला है, निर्देशानुसार उत्तर लिखिए। निर्देश के अनुसार उत्तर लिखिए। वह लड़का जो पेड़ के पास खड़ा है, मेरा मित्र है। इस वाक्य को हमें किसमें बदलना है? सरल वाक्य में परिवर्तित कीजिए। मतलब इस वाक्य को हमें सरल वाक्य में परिवर्तन, परिवर्तित करना है। रचना के अनुसार वाक्य के कितने भेद होते हैं? तीन, सरल, संयुक्त और मिश्र वाक्य। तो क्या हो जाएगा? वह लड़का जो पेड़ के, के पास खड़ा है मेरा मित्र है। तो जब हम इसे परिवर्तित करेंगे तो सरल वाक्य में क्या होता है? एक उद्देश्य और एक विधेय होता है। तो यह हो जाएगा, पेड़ के पास खड़ा हुआ लड़का मेरा मित्र है। क्या हो जाएगा सेंटेंस? पेड़ के पास खड़ा हुआ लड़का मेरा मित्र है। उसके बाद दूसरा वाक्य है, मैं बीमार हूँ इसलिए आयोजन में नहीं जा सकता। मिश्रित वाक्य में परिवर्तित कीजिए। मिश्रित वाक्य में क्या है? एक प्रधान वाक्य होता है और दूसरा उस पर आश्रित वाक्य होता है। अजो व्यधिकरण समुच्चय बोधक द्वारा क्या रहते हैं? जुड़े हुए रहते हैं। तो मैं बीमार हूँ इसलिए आयोजन में नहीं आ सकता। तो इसे कैसे परिवर्तित करेंगे? मैं आयोजन में नहीं, सॉरी, मैं आयोजन में इसलिए इसलिए नहीं जा सकता क्योंकि मैं बीमार हूँ। मिश्रित वाक्य में इसे कैसे परिवर्तित करेंगे? मैं आयोजन में इसलिए नहीं जा सकता क्योंकि मैं बीमार हूँ। ठीक है? तीसरा वाक्य है, सुख दुख जीवन में आते जाते रहते हैं। रचना की दृष्टि से वाक्य का भेद बताना है। तो ये क्या है? सरल वाक्य है। क्यों सरल वाक्य है? क्यों क्योंकि ये इसमें एक उद्देश्य है और एक विधेय सुख दुख जीवन में आते जाते रहते हैं।
उसी तरह फिर नेक्स्ट वाक्य क्या है? उसकी जो गाय काली है, वह खेत में चर रही है। इसे क्या करना है? संयुक्त वाक्य में परिवर्तित कीजिए। संयुक्त वाक्य में परिवर्तित करने के लिए क्या होता है? दो समान स्तर के वाक्य किसके द्वारा जुड़े रहते हैं? समानाधिकरण समुच्चय बोधक के द्वारा जुड़े रहते हैं। तो इसे हम कैसे परिवर्तित करें करेंगे? उसकी गाय काली है और वह खेत में चर रही है। उसकी गाय क्या है? काली है और वह खेत में चर रही है। अब आइए दूसरे प्रश्न। निर्देशानुसार वाच्य परिवर्तन कीजिए। अब इसमें हमें क्या करना है? वाच्य का परिवर्तन करना है। वाच्य किसे कहते हैं बच्चों? क्रिया के जिस रूप से यह पता चलता है कि क्रिया का फल कर्ता पर पड़ रहा है, कर्म पर या भाव पर, उसे हम लोग क्या कहते हैं? वाच्य कहते हैं। अब देखिए, वाच्य परिवर्तन में पहला वाक्य क्या है? माली ने पौधा लगाया, कर्म वाच्य में बदलिए। तो कर्म वाच्य में क्या होता है? क्रिया का फल किस पर पड़ता है? कर्ता पर ना पड़कर उस, उसके कर्म पर पड़ता है। तो माली ने पौधा लगाया, तो इसे कर्म वाच्य में परिवर्तित कैसे करेंगे? माली द्वारा पौधा लगाया गया। माली द्वारा पौधा लगाया गया, ठीक है। अब दूसरा वाक्य है, नौकर द्वारा घर की सफ़ाई की जाती है। कर्तरी वाच्य में बदलिए। कर्तरी वाच्य में क्या होता है? कर्ता की प्रधानता होती है। तो यहाँ पर है, नौकर द्वारा घर की सफ़ाई की जाती है। तो क्या हो जाएगा वाक्य? नौकर ने घर की सफ़ाई की। नौकर ने क्या की? घर की सफ़ाई की। तीसरा वाक्य क्या है? मैं इस गर्मी में सो नहीं सकता। किसमें परिवर्तित करना है? भाववाच्य में। तो मैं क्या हो जाएगा? मुझसे। मुझसे इस गर्मी में सोया नहीं जाता। सॉरी, जाता नहीं, सकता है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? मुझसे इस गर्मी में नहीं सोया जा सकता। मुझसे इस गर्मी में सोया नहीं जा सकता। क्योंकि सकता है भविष्य काल में, इसलिए मुझसे इस गर्मी में नहीं सोया जा सकता। ये ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट वाक्य है, खिलाड़ी क्रिकेट खेल रहे हैं, वाच्य पहचान कर भेद लिखिए। तो ये कौन वाच्य हो जाएगा? खिलाड़ी क्रिकेट खेल रहे हैं, क्रिया का फल किसके, किस पर पड़ रहा है? खिलाड़ी। खिलाड़ी क्या है? कर्ता। तो ये कौन वाच्य हो जाएगा? कर्तरी वाच्य।
अब आइए पद परिचय। निम्नलिखित वाक्यों में से रेखांकित पदों का पद परिचय लिखिए। क्योंकि इस यहाँ पर प्रश्न में क्या पूछा जा रहा है? रेखांकित, रेखा किया हुआ। तो हमें इस वाक्य में जो शब्द रेखा किया हुआ है उसी का सिर्फ़ पद परिचय देना है। अगर रेखांकित नहीं कोई वाक्य शब्द रहेगा तो हमें पूरा वाक्य का देना पड़ता है। परंतु यहाँ पर प्रश्न में क्या पूछा जा रहा है? वाक्यों में से रेखांकित, जो रेखा किए हुए पद है उसी का हमें पद परिचय देना है। तो पहला सेंटेंस क्या है? परिश्रम ही सफलता का मूल मंत्र है। इस वाक्य में परिश्रम शब्द रेखांकित है, रेखा किया गया, तो हमें सिर्फ़ परिश्रम का ही क्या करना है? पद परिचय देना है। परिश्रम ही सफलता का, तो परिश्रम यहाँ पर क्या हो जाएगा? सबसे पहले क्या हम लिखेंगे? संज्ञा। कौन संज्ञा? भाववाचक संज्ञा। तो संज्ञा है तो इसलिए इसमें क्या हो जाएगा? लिंग और वचन। लिंग क्या हो जाएगा? पुल्लिंग हो जाएगा और वचन क्या हो जाएगा? एक वचन होगा। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा? परिश्रम, भाववाचक संज्ञा, पुल्लिंग और एक वचन। दूसरा वाक्य है, पिंजरे में बैठा तोता गा रहा है। तोता, तोता क्या है? संज्ञा हो जाएगा। कौन संज्ञा है? जातिवाचक संज्ञा है। तो पिंजरे में बैठा पर्टिकुलर पक्षी है तो एक जाति का बोध कर रहा है, तो ये क्या हो जाएगा? जातिवाचक संज्ञा हो जाएगा, कर्ता हो जाएगा, पुल्लिंग हो जाएगा, एक वचन हो जाएगा। तोता क्या है? एक वचन गा रहा है, पुल्लिंग है, एक वचन है, और गा रहा है क्या है? क्रिया है। किसकी क्रिया है? कर्ता की। तो कर्ता कौन है? तोता। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? गा रहा है क्रिया का कर्ता। ठीक है, उसके बाद आइए, मैंने किसी से झगड़ा नहीं किया। मैंने, मैंने क्या हो जाएगा? सर्वनाम। कौन सर्वनाम? पुरुषवाचक सर्वनाम, उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम। मैंने किसी से झगड़ा नहीं किया, तो मैंने क्या हो जाएगा? उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम। क्या है? कर्ता कारक है। लिंग क्या हो जाएगा? किया, तो क्या हो जाएगा? एक वचन, सॉरी लिंग क्या हो जाएगा? पुल्लिंग। उसके बाद मैं एक वचन होगा और कारक क्या हो जाएगा? कर्ता कारक। ठीक है, तो किया क्या हो जाएगा? एक वचन, एक वचन नहीं, पहले लिखेंगे उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम, कर्ता कारक, एक वचन, ठीक है? उसके बाद वह कहाँ जा रहा है? रहा है क्या है? क्रिया। तो कौन क्रिया है? कहाँ जा रहा है? पता नहीं। तो ये हो जाएगा अकर्मक क्रिया। एक वचन जा, वह है और जा रहा है तो क्या हो जाएगा? एक वचन। अब वह क्या है? कर्ता। किसकी कर्ता है? क्रिया की। तो वह क्या हो जाएगा? क्रिया की कर्ता। और क्रिया का फल किस पर पड़ रहा है? कर्ता पर। इसलिए ये क्या हो जाएगा? कर्तरी वाच्य। ठीक है बच्चों, मुझे उम्मीद है ये अभ्यास आपको समझ में आ, आ गया होगा। इसे आप लोग अपनी कॉपी में करिएगा। धन्यवाद।